प्रश्न छः, तीन मीटर त्रिज्या तथा सात मीटर गहराई वाले कुआं को खोदने में तीस रुपया प्रति घन मीटर की दर से कितना व्यय होगा? तो लिखेंगे कुआं की त्रिज्या, कुआं की त्रिज्या बराबर तीन मीटर, कुआं की त्रिज्या कितना दिया हुआ है? तीन मीटर, और ऊंचाई, ऊंचाई बराबर दिया हुआ है सात मीटर। तो गहराई कहें या ऊंचाई कहें एक ही बात है। अगर हम कुआं के अंदर से जाकर के नापेंगे तो क्या होगा? ऊंचाई, और अगर ऊपर से नापते हैं तो गहराई। ठीक है, तो गहराई या ऊंचाई कुछ भी कह सकते हैं यहाँ पे। तो कुआं कैसा होता है? बेलनाकार, तो यहाँ पे बेलन का आयतन का सूत्र लगेगा। ठीक है, क्योंकि कह रहा है कुआं को खोदने में तीस रुपया प्रति घन मीटर की दर से कितना व्यय होगा, तो आयतन निकालना होगा, क्योंकि घन मीटर में बात कर रहा है, घन मीटर की दर दिया हुआ है तीस रुपया प्रति घन मीटर, तो घन मीटर यानी घन में आयतन निकलता है। तो लिखेंगे आयतन, तो बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच। बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई, पाई का मान होता है बाईस बटा सात, आर त्रिज्या को आर से लिखते हैं, तो त्रिज्या कितना है? तीन मीटर, यानी तीन लिख लेंगे आर के जगह पे, तो आर का वर्ग है तो तीन का वर्ग हो जाएगा। एच यानी ऊंचाई, ऊंचाई कितना है? सात, तो कितना हो गया? सात से सात कट जाएगा, तीन का वर्ग होता है नौ, तीन का वर्ग कितना होता है? नौ, यानी बाईस गुना नौ कर देंगे तो कितना आ जाएगा? नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह एक उन्नीस, एक सौ अंठानवे घन मीटर। तो कुआं का आयतन कितना है? एक सौ अंठानवे घन मीटर। अब क्या कह रहा है? कुआं को खोदने में तीस रुपया प्रति घन मीटर की दर से कितना व्यय होगा, तो लिखेंगे कुल, अतः कुल व्यय, कुल व्यय, तो कुल व्यय बराबर हो जाएगा एक सौ अंठानवे गुना तीस रुपया। ये कैसे होगा? तो एक घन मीटर में तीस रुपया लग रहा है, तो कितना घन मीटर है? एक सौ अंठानवे घन मीटर है, तो एक सौ अंठानवे घन मीटर में कितना रुपया लगेगा? एक सौ अंठानवे गुना तीस कर देंगे तो कितना आ गया? पाँच हज़ार नौ सौ चालीस रुपया। तो कुल व्यय कितना हो गया? पाँच हज़ार नौ सौ चालीस रुपया, यानी कुआं को खोदने में पाँच हज़ार नौ सौ चालीस रुपया लगेगा। तो इसका आयतन ज्ञात कर लेंगे सबसे पहले, उसके बाद इसका कुल व्यय ज्ञात कर लेंगे। प्रश्न सात, एक समवृत्ताकार बेलन का आयतन 2310 घन मीटर है तथा आधार का व्यास 14 मीटर है, तो बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करें। तो बेलन का आधार, बेलन का आधार का व्यास बराबर कितना दिया हुआ है? 14 मीटर। बेलन का आधार का व्यास दिया हुआ है 14 मीटर, ठीक है। तो त्रिज्या कितना हो जाएगा? त्रिज्या बराबर हो जाएगा चौदह बटा दो यानी सात मीटर। तो त्रिज्या जो होता है व्यास का आधा होता है, तो बेलन की त्रिज्या कितना हो गया? सात मीटर। त्रिज्या ज्ञात हो गया है। अब बेलन का आयतन दिया हुआ है, तो बेलन का आयतन, बेलन का आयतन है 2310 घन मीटर। बेलन का आयतन कितना दिया हुआ है? 2310 घन मीटर। बेलन का आयतन है 2310 घन मीटर। तो बेलन का आयतन का सूत्र क्या होता है? Pi r square h, pi r square h. तो बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर स्क्वायर एच बराबर लिख लेंगे 2310 घन मीटर।
तो बेलन का आयतन 2310 घन मीटर। तो बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर स्क्वायर एच बराबर लिख लेंगे 2310 घन मीटर। पाई क्या है? पाई का मान होता है बाईस बटा सात। आर त्रिज्या, त्रिज्या को आर से लिखते हैं, एच हो गया ऊंचाई, यानी बेलन की ऊंचाई को एच से लिखते हैं, त्रिज्या को आर से लिखते हैं। तो देखिए त्रिज्या कितना आया था बेलन का, सात मीटर। तो आर के जगह पे हम क्या लिखेंगे, सात, और पाई के जगह पे पाई का मान होता है बाईस बटा सात, त्रिज्या कितना है सात, तो आर के जगह पे सात लिखेंगे, तो आर का वर्ग है तो सात का वर्ग हो जाएगा, गुना एच बराबर दो हज़ार तीन सौ दस। तो एच बराबर, एच बराबर हो जाएगा दो हज़ार तीन सौ दस गुना सात बटा बाईस गुना सात गुना सात। देखिए सात भागा में है तो इधर जाके गुना में हो जाएगा, बाईस गुना सात का वर्ग एच के साथ गुना में है तो बराबर के दायां तरफ आके भागा में हो जाएगा, सात का वर्ग मतलब सात गुना सात, ठीक है, इस तरह लिख लेंगे। सात से सात कट गया, सात से सात कट गया। अब यहाँ पे देखिए सात से कट रहा है, सात तिया इक्कीस, दो इधर गया इक्कीस हो गया, सात तिया इक्कीस, तीन सौ तीस बार में। बाईस से कट रहा है, बाईस गुना एक बाईस, ग्यारह इधर गया तो एक सौ दस हो गया, तो बाईस पचे एक सौ दस यानी पंद्रह बार में कट जाएगा। तो एच बराबर कितना आ गया, पंद्रह मीटर। एच बराबर कितना आ गया, पंद्रह मीटर, यानी बेलन की ऊंचाई कितना आ गया, पंद्रह मीटर। एच क्या है, ऊंचाई को एच से लिखते हैं, तो बेलन की ऊंचाई आ गया है पंद्रह मीटर। अब क्या पूछ रहा है हमसे कि बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करें, तो लिखेंगे अतः बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का वक्र पृष्ठ, तो बेलन का वक्र पृष्ठ का सूत्र होता है टू पाई आर एच। तो बेलन का वक्र पृष्ठ का सूत्र क्या होता है, टू पाई आर एच। तो पाई का मान होता है बाईस बटा सात, आर, आर कितना है, देखिए त्रिज्या कितना है, त्रिज्या यानी आर क्या है, त्रिज्या को आर से लिखते हैं, तो त्रिज्या है सात, तो आर की जगह पे सात लिख लेंगे। एच, एच कितना आया पंद्रह, यानी ऊंचाई, ऊंचाई को एच से लिखते हैं तो यहाँ पे पंद्रह लिख लेंगे। सात से सात कट गया, अब इसको गुना कर देंगे तो पंद्रह दूना तीस और तीस गुना बाईस करेंगे तो आ जाएगा छः सौ साठ मीटर में है, ठीक है, मीटर में था त्रिज्या ये सब, तो वक्र पृष्ठ आ जाएगा वर्ग मीटर में, यानी 660 वर्ग मीटर हो जाएगा बेलन का वक्र पृष्ठ। तो इसका उत्तर आ चुका है 660 वर्ग मीटर। प्रश्न आठ, एक बेलन का आयतन 5544 घन सेंटीमीटर है और इसकी ऊंचाई 16 सेंटीमीटर है। इसकी त्रिज्या और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो बेलन की ऊंचाई कितना दिया हुआ है? बेलन की ऊंचाई बराबर दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर। क्या दिया हुआ है? 16 सेंटीमीटर, ठीक है। और आयतन, आयतन दिया हुआ है बेलन का, तो आयतन बराबर दिया हुआ है पाँच हजार पाँच सौ चौवालीस घन सेंटीमीटर, ठीक है। तो बेलन का आयतन दिया हुआ है और ऊंचाई दिया हुआ है। क्या निकालना है? इसका त्रिज्या और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर स्क्वायर एच बराबर लिख लेंगे पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस घन सेंटीमीटर। बेलन का आयतन का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई आर स्क्वायर एच बराबर हो गया पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस घन सेंटीमीटर। तो पाई क्या है? पाई का मान होता है बाईस बटा सात। त्रिज्या को आर से लिखते हैं, ये ऊंचाई को, बेलन की ऊंचाई को एच से लिखते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे पाई के जगह पे बाईस बटा सात गुना आर स्क्वायर गुना एच। अब देखिए ऊंचाई को एच से लिखते हैं तो ऊंचाई कितना है? सोलह, तो यहाँ पे एच की जगह पे सोलह लिख लेंगे बराबर पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। अब हो जाएगा तो आर स्क्वायर बराबर कितना आ गया? पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस गुना सात बटा बाईस गुना सोलह। सात यहाँ पे भागा में है तो इधर जाके गुना में हो जाएगा। उसी तरह बाईस गुना सोलह देखिए भागा में हो जाएगा, बायां से दायां तरफ आकर के। अब इसको काट लेंगे ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह चौक चौवालीस, तो एक शून्य दे देंगे पहले क्योंकि दो अंक है इस तरह से। अब दो से कट रहा है, दो दूना चार, एक इधर गया दस हो गया, दो पचे दस, दो दूना चार। फिर दो से कट रहा है, देखिए चार से भी कट रहा है, चार छक चौबीस, एक इधर गया तो बारह हो गया, चार से काट लेंगे, चार चौक सोलह, चार छक चौबीस, चार तिया बारह, इस तरह से, ठीक है। तो आ गया तिरसठ गुना सात बटा चार, यानी आर स्क्वायर बराबर कितना आ गया, तिरसठ गुना सात बटा चार, इस तरह लिख लेंगे। देखिए तिरसठ और गुना में सात है, बटा में चार है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट तिरसठ गुना सात बटा चार, आर बराबर अंडर रूट हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर को इधर भेजेंगे तो अंडर रूट में हो जाएगा। अब यहाँ पे तिरसठ है तो तिरसठ को हम लिख सकते हैं तिरसठ सते होता है चार सौ इकतालीस, क्या होता है चार सौ इकतालीस, तो चार सौ इकतालीस बटा चार का अंडर रूट हो जाएगा। आर बराबर, आर बराबर कितना आ गया, अंडर रूट चार सौ इकतालीस बटा चार। अब चार सौ इकतालीस का वर्गमूल क्या होगा, चार सौ इकतालीस का वर्गमूल हो जाएगा इक्कीस और चार का वर्गमूल होगा दो, यानी कितना आ गया दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर इसका त्रिज्या। देखिए चार सौ इकतालीस का वर्गमूल होता है इक्कीस और चार का वर्गमूल होता है दो, क्योंकि दो दूना चार होता है, इक्कीस गुना इक्कीस चार सौ इकतालीस, तो अंडर रूट में है तो इसका वर्गमूल और इसका वर्गमूल लिख लेंगे। अब इक्कीस को दो से भाग देंगे तो साढ़े दस यानी दस दशमलव पाँच, तो त्रिज्या यानी आर कितना आ गया दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो त्रिज्या ज्ञात हो गया है। अब कह रहा है कि त्रिज्या और इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करें, तो अब हमें क्या ज्ञात करना है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो लिखेंगे अब बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, तो देखिए बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का सूत्र होता है two pi R H, two pi R H. Pi का मान होता है बाईस बटा सात, आर, आर हम कितना लाए हैं अभी दस दशमलव पाँच, तो त्रिज्या, त्रिज्या को आर से लिखते हैं तो आर की जगह पे लिख लेंगे दस दशमलव पाँच गुना एच, ऊंचाई, ऊंचाई दिया हुआ है सोलह सेंटीमीटर, इस तरह लिख लेंगे। सात से कट रहा है, सात या ये सात गुना एक सात, तीन इधर गया, सात पच्चे पैंतीस, यानी एक दशमलव पाँच बार में। अब इसको गुना कर लेते हैं तो सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस गुना बाईस गुना एक दशमलव पाँच कितना आ जाएगा, तो इन चारों को गुना करने पे आ जाएगा एक हज़ार छप्पन, एक हज़ार छप्पन। तो वक्र पृष्ठ है इसीलिए वर्ग में आएगा, तो सेंटीमीटर में है ऊंचाई ये सब, तो वर्ग सेंटीमीटर में हो जाएगा इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो इसका उत्तर आ गया एक हज़ार छप्पन वर्ग सेंटीमीटर बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, और इसका त्रिज्या आ गया दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर।